भोजपुर जिले के कोइलवर थाना क्षेत्र के राजापुर दियारा स्थित कामलूचक बालू घाट पर एक बार फिर बालू माफियाओं की बंदूकें गरजी है, जहां बालू माफियाओं द्वारा अवैध बालू खनन एवं वर्चस्व को लेकर बैंक कर्मी समेत दो लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी गई। वहीं इस घटना के बाद गांव एवं आसपास के इलाके में सनसनी फैल गई है। घटना की सूचना मिलते ही भोजपुर एसएसपी हिमांशु एवं कोइलवर थाना समेत आधा दर्जन थाना की पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुंची और शव को अपने कब्जे में लेकर उसका पोस्टमार्टम आरा सदर अस्पताल में करवाया। इसके पश्चात पुलिस आरोपियों की गिरफ्तारी एवं मामले की छानबीन में जुट गई है। जानकारी के अनुसार मृतकों में उत्तर प्रदेश के महाराजगंज थाना क्षेत्र के बेलभड़िया गांव निवासी खेदू के चौंतीस साल के पुत्र दुर्गेश है। वह पेशे से क्लर्क था एवं वर्तमान में वह नवादा थाना क्षेत्र के जज कोठी स्थित मणिपुरम बैंक में क्लर्क के रूप में कार्यरत था, जबकि दूसरा मृतक मूल रूप से पटना जिला के नौबतपुर थाना क्षेत्र का निवासी था। दूसरे मृतक का नाम संजीत कुमार चालीस वर्षीय बताया जा रहा है। वह वर्तमान में नवादा थाना क्षेत्र के रामनगर चंदवा हाउसिंग मोहल्ले में रहता था। वह पेशे से एक मुंशी था। इधर मृतक के मित्र दीपक सिंह ने बताया कि उनके पार्टनर कामेश्वर राय का कोइलवर थाना क्षेत्र के राजापुर गांव दियारा स्थित कामलूचक बालू घाट का टेंडर हुआ था। उसी बालू घाट का शुभारंभ करने को लेकर सभी लोग कमालूचक बालू घाट पर पूजा करवा रहे थे, जहां करीब 250 की संख्या में लोग आए हुए थे। ऐसे में अचानक दूसरे पक्ष के 25 लोग वहां आकर ताबड़तोड़ फायरिंग करने लगे। तभी भागने के दौरान लोगों को गोली लग गई, जिससे दोनों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। जिसके बाद अपनी जान बचाकर सभी लोग कोइलवर थाना पहुंचे और इसकी जानकारी कोइलवर थाना पुलिस को दी, जिसके बाद भारी संख्या में पुलिस बल घटनास्थल पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए आरा सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। दूसरी ओर मृतकों के मित्र दीपक सिंह ने वर्चस्व कायम रखने एवं अवैध बालू खनन को लेकर सत्येंद्र पंडित नामक व्यक्ति एवं उसके अन्य साथियों पर गोली मारकर हत्या करने एवं कई राउंड फायरिंग करने का आरोप लगाया है। घटना के बाद मृतकों के घर में कोहराम मच गया है। इस घटना के बाद मृतकों के परिवार का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। आगे देखने वाली बात होगी कि प्रशासन पूरे मामले पर क्या कार्रवाई करती है, लेकिन तब तक के लिए आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहे हमारा चैनल 4TH PILLAR LIVE.